हेलो एवरीवन, मैं हूं डाइटिशियन पिंकी और आज हम जुड़े हैं Dr. Seema मैम के साथ फ्रॉम Shri Balaji Hospital और आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं ब्लड डोनेशन। जी हाँ, आज हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, चर्चा करेंगे ब्लड डोनेशन पे। सो मैम, सुनने में आया है सेवेंथ ऑफ जैन को आप अपने हॉस्पिटल में Blood Donation Camp organise करने वाले हैं, बट बड़ा यूनिक सा थीम रखा है अब की बार आपने, कपल ब्लड डोनेशन।
जी जी,
सो इसके बारे में आप मुझे थोड़ा कुछ बताएंगे कि ये आइडिया आपको कहाँ से आया? बड़ा यूनिक सा कॉन्सेप्ट है अब की बार।
बिल्कुल सही कह रही हैं पिंकी आप। हम जो है Shri Balaji Hospital में आगामी 7 जनवरी रविवार को 7 जनवरी 2024 को एक युगल रक्तदान शिविर कर रहे हैं, यानी कि इसमें जोड़े से सपत्निक सभी लोग अपने आकर के ब्लड डोनेट कर सकते हैं। इसके पीछे कुछ विशेष कारण है। देखिए, हम मानते हैं कि देश की आधी आबादी महिलाओं की है और आज की डेट अगर देखें तो आज के युग में महिलाएं आदमियों से कंधे से कंधा मिला के काम कर रही हैं। सभी क्षेत्रों में लगभग लगभग उनकी बराबर भागीदारी है, या फिर ये कहना गलत नहीं होगा कि कुछ क्षेत्रों में तो महिलाएं पुरुषों से अधिक अच्छा कार्य कर रही हैं। तो फिर हमने सोचा कि ये ऐसा एक क्षेत्र है जहाँ पर अभी भी महिलाओं की इन्वॉल्वमेंट नहीं है या बिल्कुल काफ़ी कम है। तो इस आ, सोच के पीछे जो है हमने ये कपल ब्लड डोनेशन की थीम पर इसका आयोजन करने का सोचा। हमारे हॉस्पिटल में ये दूसरा ऐसा शिविर है। पिछले वर्ष भी हमने 7 जनवरी को ऐसा ही आयोजन किया था। लगभग 54 कपल्स ने, उसके अलावा 30 अलग फीमेल्स ने, इंडिविजुअल फीमेल्स ने यहाँ पर ब्लड डोनेट किया था और 227 टोटल ब्लड यूनिट डोनेट हुए थे, टोटल यूनिट्स। तो हम इस सोच को बदलने के लिए कि महिलाएं किसी से कम नहीं हैं, हमने कपल ब्लड डोनेशन की थीम को रखा था। मैं इस पे आपको कुछ विस्तार से बताना चाहूँगी कि देखिए, जो ब्लड डोनेशन है, सभी कहते हैं रक्तदान महादान, तो आपको कुछ दान देना है, उसके लिए आपके पास होना चाहिए। आप कैसे देंगे यदि आपके पास रक्त है ही नहीं तो? तो महिलाओं की ये सोच बदलनी है। कई बार महिलाएं हम देखते हैं कि वो एनीमिक होती हैं। हमारे सरकारों की, स्टेट गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सी ऐसी हेल्थ पॉलिसीज चल रही हैं जिसमें कि फीमेल्स की हेल्थ को सुधार करने के लिए, स्पेशली अनीमिया को इम्प्रूव करने के लिए बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चलते हैं। तो ऐसे प्रोजेक्ट्स जब चलते हैं फिर भी महिलाओं का हीमोग्लोबिन कम पाया गया है, तो हमें उनको रूट लेवल पर इस चीज़ को करेक्ट करना है कि कैसे वो अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करके, कैसे वो अपनी डाइट को चेंज करके अपना हीमोग्लोबिन बढ़ाएं। इसके लिए हमने उन्हें एक मोटिव दिया है कि आप आइए ब्लड डोनेट कीजिए। तो जब एक महिला इस ब्लड डोनेट को अपने माइंड में ठान लेगी कि हाँ जी मुझे रक्त देना है, तो वो ज़रूर कहीं ना कहीं इसके लिए प्रयास करेगी, वो अपनी डाइट को भी अच्छा करेंगे। बहुत से ऐसे वर्ग हैं जहाँ पे साधनों की भी कमी नहीं है, उनके पास अच्छी डाइट, लाइफस्टाइल सब कुछ पॉसिबल है, परंतु किसी कारणों से वो अपनी सेहत पे ध्यान नहीं दे पा रहे। तो इसी के लिए हम महिलाओं को मोटिवेट कर रहे हैं, आप अपनी लाइफस्टाइल इंप्रूव कीजिए, आप अपनी डाइट को अच्छा रखिए।
डाइट में क्या-क्या खाना चाहिए वो हम आपके आगे बताएंगे, जिससे उनका हीमोग्लोबिन इम्प्रूव हो सके। और फिर जब ये मोटिवेशन होगा तो वो ज़रूर इस रक्तदान शिविर का हिस्सा बनेंगे और ख़ुद भी लाभान्वित होंगे और अन्य जनों को भी लाभान्वित करेंगे।
तो मैम, ये तो बात करी हमने आपके Blood Donation Camp के बारे में, तो अब आप मुझे बताइए, क्योंकि आपने बड़ा यूनिक सा थीम रखा है तो कहीं ना कहीं से तो ये आइडिया आया होगा, तो ऐसा क्या आ, है इस इस थीम के पीछे, क्या आइडिया है, ये आप मुझे बताइए।
जी बिल्कुल पिंकी, इसके पीछे एक छोटी सी लघु कथा मैं आपको कहूँगी। मेरे जीवन की सत्य घटना है। एक बार जो है मेरे हस्बैंड जो है हमेशा हर वर्ष अपने जन्मदिन पर ब्लड देते हैं। तो लगभग ढाई वर्ष पहले और जब उनका बर्थडे था तो मैंने भी सोचा कि मैं उनके साथ जाके ब्लड दूँ। तो एक डिफरेंट सोच के साथ जब हम Blood Donation Camp में गए, इनफैक्ट मैंने मेरा हीमोग्लोबिन भी चेक नहीं किया था। हम खुद भी एज ए डॉक्टर होते हुए भी कई बार इस चीज़ से वंचित रह जाते हैं। तो जब मैं ब्लड बैंक पहुंची थी ब्लड देने के लिए तो मैं वहाँ पे रिजेक्ट हो गई थी क्योंकि मेरा हीमोग्लोबिन लो था। तो उस दिन मैंने अपने मन में ये ठान लिया था कि मैं जो है अपना हीमोग्लोबिन बढ़ाऊंगी और उसके साथ साथ ही मैंने ये सोचा कि ऐसे बहुत सी महिलाएं हैं जो कि बिना किसी कारण के ही उनका हीमोग्लोबिन कम रह रहा है और वो बहुत इजीली इसको इम्प्रूव भी किया जा सकता है। तो मैंने अपनी लाइफस्टाइल को इम्प्रूव किया, मैंने अपनी डाइट को इम्प्रूव किया, बहुत सारा जंक फूड जो पहले डाइट में ले लेते थे कैजुअली, उन सबको मैंने जो है स्किप किया। और फिर जब नेक्स्ट ईयर मेरे हस्बैंड का फिर से बर्थडे आया तो मेरा हीमोग्लोबिन मैंने टेस्ट करवाया और वो तेरह ग्राम से ऊपर था। और फिर जाकर के उनके जन्मदिन दिवस के ऊपर मैंने जो है पहली बार ब्लड डोनेट किया। इतने वर्षों में जब मैंने पहली बार ब्लड डोनेट किया तो मैंने ये अनुभव किया कि एक छोटा सा वॉलेंट्री इनिशिएशन ही बहुत है। शायद समाज में बहुत सी महिलाओं तक हम पहुंच नहीं पा रहे हैं, उनको यह बता नहीं पा रहे हैं कि आप भी ये कर सकते हैं, ये सब संभव है। तो उन्हीं महिलाओं को जो है मैं वॉलेंट्री उनके मन में ये विचार आए, उनको मोटिवेट करने के उसी उद्देश्य से मैंने ये है कपल ब्लड डोनेशन की जो है थीम। और देखिए ये ऐसी चीज़ है जिसमें कोई आपका व्यय नहीं लगता है, आपका कोई पैसा खर्च नहीं होता है। मैं तो इनफैक्ट कहना चाहूँगी कि जो लोग हमारी बात दूर तक कहीं सुन रहे हैं, जो Jodhpur से बाहर हैं, यदि आप अपने हस्बैंड वाइफ या दोनों एक दूसरे को कोई भी जन्म दिवस के ऊपर या आपकी एनिवर्सरी पे आप कोई बेस्ट गिफ्ट देना चाहते हैं तो प्लीज़ आप अपनी नियरेस्ट ब्लड डोनेशन साइट पर या ब्लड बैंक्स में जा कर के ब्लड दीजिए और अपने जो है डे को स्पेशल बनाइए। वैसे भी न्यू ईयर आ रहा है, न्यू ईयर पे सभी कुछ ना कुछ नया रेजोल्यूशन लेते हैं, तो इस वर्ष ये नया रेजोल्यूशन देते हैं कि वर्ष भर में जब भी आपके घर में कोई स्पेशल इवेंट होता है, कोई फंक्शन होता है, आप प्लीज़ ब्लड डोनेट कीजिए।
सो डेफिनेटली मैम, सो हम आग्रह करेंगे सभी महिलाओं से, जिस तरीके से मैम बोल रही हैं, मैम ने अपने मन में जब ठान लिया कि मुझे ब्लड डोने डोनेट करना है अपने आप को हेल्दी रखने के बाद, तो आप भी इस Blood Donation Camp में जुड़िए और अपने साथ साथ औरों को भी मोटिवेट कीजिए। सो न्यू ईयर आया आ रहा है, so this is the best resolution I think ma'am.
बिल्कुल।
और बर्थडे गिफ्ट का तो मैम ने खर्चा ख़त्म ही कर दिया है। सो Blood Donation कीजिए और ख़ुद भी स्वस्थ रहिए और समाज को भी स्वस्थ रखिए। तो ये तो आपने बहुत ही अच्छी बात कही, बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है आपने समाज को देखते हुए या उन औरतों को देखते हुए जिनको I think आजकल के टाइम पे लोग औरतों को इस चीज़ की नॉलेज ही नहीं है कि हमें किस तरीके से हीमोग्लोबिन बढ़ाना है या हमें भी पार्टिसिपेट करना है हीमोग्लोबिन ये iron sorry Blood Donation Camp में।
करना चाहिए।
सो, ये तो बात रही आपके Blood Donation Camp के बारे में। तो अब आप मुझे बताइए कि आ, किस तरीके से आप लोग ऑर्गेनाइज करेंगे या किस तरीके से मोटिवेशन रहेगा और किन लोगों को आना चाहिए, किन लोगों को आप इंक्लूड करते हैं, कौन को कौन से ऐसा वर्क है जो एक्सक्लूडेड होता है, जो ब्लड डोनेशन नहीं कर सकता?
जी जी। तो ब्लड डोनेशन के जो कैटेगरी, जो कैटेगराइजेशन है उसकी कुछ क्राइटेरिया है। उम्र की बात करें तो 18 वर्ष से उम्र और 55 साल तक की उम्र तक के व्यक्ति ब्लड डोनेट कर सकते हैं। महिलाएँ और पुरुष दोनों ही ब्लड डोनेट कर सकते हैं। वेट है जो 45 केजी से ऊपर होना चाहिए। हीमोग्लोबिन की मात्रा का चेक करेंगे तो वो 12.5 ग्राम यानी साढ़े बारह ग्राम से ऊपर उनका हीमोग्लोबिन होना चाहिए। आपको रिसेंट में कोई वायरल इन्फेक्शन, कोई बुखार या कोई भी एक्टिव इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो लोगों को कोई रिसेंट में सर्जरी हुई है तो वो छः महीने तक ब्लड डोनेट नहीं कर सकते। आपने यदि कोई टैटू पियर्सिंग वगैरह कुछ प्रिकिंग करवाई है तो आप वन ईयर तक ब्लड डोनेट नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर एच आई वी है, हेपेटाइटिस है, हीमोफीलिया, सिकल सेल एनीमिया या थैलेसीमिया के जो लोग होते हैं उन वो बेसिकली ब्लड डोनेट नहीं कर सकते हैं। और इसके अलावा जो भी सामान्य व्यक्ति है जिनको कोई इन्फेक्शन नहीं है, जिनकी अच्छा प्रॉपर वेट जो मैंने आपको बताया, उनका हीमोग्लोबिन साढ़े ग्राम से ऊपर, साढ़े बारह ग्राम से ऊपर है, वो व्यक्ति आकर के ब्लड डोनेट कर सकते हैं। पुरुषों के लिए एक बताया जाता है कि हर तीन महीने में एक बार यानी वंस इन अ नाइन्टी डेज आप ब्लड डोनेट कर सकते हैं, यानी साल में तीन बार एक आ, मेल जो है ब्लड डोनेट कर सकता है। और females once in every four months, हर चार महीने में एक बार एक महिला यानी साल में तीन बार एक महिला ब्लड डोनेट कर सकती है। एक ये भी मिथ है कि मेंस्ट्रुअल पीरियड्स के दौरान ब्लड डोनेट कर सकते हैं क्या? तो कुछ फीमेल्स को जो है मेंसेस के दौरान उनको वीकनेस महसूस होती है, चक्कर आते हैं या हीमोग्लोबिन पहले से ही लो है तो उनको यूजुअली मना किया जाता है। परंतु यदि आपका हीमोग्लोबिन अच्छा है और ब्लीडिंग बहुत एक्सेस नहीं होती है और आपका जो है नॉर्मल हीमोग्लोबिन है, वेट भी अच्छा है और आपने एक अच्छी डाइट ली है, तो आप उस समय भी ब्लड डोनेट कर सकते हैं।
सो, जैसा अभी मैम ने बताया, अगर आप भी इसी क्राइटेरिया के अंदर आप आते हैं सो डेफिनेटली आपको अपने आप को एक इनिशिएट करना चाहिए ब्लड डोनेशन के लिए। सो मैम अब हम बात करेंगे कि क्या किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है आफ्टर ब्लड डोनेशन, जब जब एक इंडिविजुअल ब्लड डोनेट कर रहा है उस दौरान और उसके बाद, क्योंकि डेफिनेटली एक इंडिविजुअल जब ब्लड डोनेट कर रहा है तो इस तरीके के सिम्टम्स या इस तरीके की कुछ चीज़ें देखने को मिलती है, डिजीनेस हो गया है ना, तो उस उस बारे में आप क्या, हाँ उस बारे में आप क्या बोलना चाहेंगे?
जी जी। उन सबसे बचने के लिए। जब कोई व्यक्ति ये सोचता है कि मुझे ब्लड डोनेट करना है तो उसके पहले दिन एक तो उनको प्रॉपर स्लीप लेनी चाहिए, एटलीस्ट एट आवर्स की एक प्रॉपर उनको नींद लेनी चाहिए। सुबह जब आप घर से निकले ब्लड डोनेशन सेंटर पर पहुँचने से पहले आपको एक अच्छी कैलोरी युक्त डाइट प्लस गुड हाइड्रेशन यानी लिक्विड्स, जूसेस, छाछ या लस्सी जो भी आप लेते हैं वो आपको अच्छे से हाइड्रेशन करके फिर ही आपको ब्लड डोनेशन सेंटर पे जाना चाहिए। ब्लड डोनेशन डोनेशन सेंटर पे सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन होता है, वहाँ आपके नेम, डिटेल्स, एज, हाइट और हिप का हीमोग्लोबिन चेक किया जाता है। इसके उपरांत आपसे फॉर्म फिल करके आपसे कंसेंट ली जाती है और जब आपका क्राइटेरिया आपके उस क्राइटेरिया में फॉल होते हैं तो वो आपको ब्लड डोनेशन की काउच पे लेटाते हैं। लगभग 10 से 15 मिनट लगती है इस पूरे प्रोसेस में, जो कि ब्लड आपका कलेक्ट होता है उसके अंदर। ब्लड देने के बाद आप 10 मिनट तक उस काउच से या उस बेड से आप उठे नहीं, 10 मिनट तक आप वहीं लेटे रहें और प्रेफरेबली वहाँ पर कुछ भी आपको कैलोरी युक्त या ग्लूकॉन डी युक्त आपको एक ड्रिंक लेनी चाहिए। आप ग्लूकॉन डी ले सकते हैं, जो जूसेस आते हैं या घर का बना हुआ नींबू पानी, ऑरेंज जूस, ये भी आप ले सकते हैं। 10 से 15 मिनट का रेस्ट करने के बाद में आप अपने जो है रूटीन वर्क कर सकते हैं, परंतु आपको ये ध्यान रखना है कि ब्लड डोनेशन के दिन आपको कोई भी हैवी वर्क, कोई हैवी एक्सरसाइज, जैसे कि कुछ लोग जिम करने की आदत उनकी होती है या हैवी एक्सर्शन वाला काम होता है, वो आपको एक दिन के लिए स्किप करना चाहिए। आप को यदि महसूस हो रहा है कि आपको डिजी लग रहा है या थोड़ी वीकनेस लग रही है तो आप लेट जाएं और प्रेफरेबली पैरों को थोड़ा ऊंचा करके आप लेटें। फ्रेश ऑक्सीजन, फ्रेश एयर होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी को चक्कर आ रहे हैं तो उसके चारों तरफ हम घेरा बना लें, क्योंकि फिर हवा नहीं आएगी तो सफोकेशन उसको होने लगती है। तो एक अच्छी डाइट के बाद में यदि आप कपल जो आकर यदि ब्लड डोनेट करेंगे तो दोनों ही को कोई समस्या नहीं आएगी, परंतु इससे आपको ये बेनिफिट होगा कि आपने किसी के लिए कुछ किया है तो आपको एक सुकून की अनुभूति ज़रूर महसूस होगी।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत अच्छी बात कही है मैम ने। मैम एक और चीज़, लोग जब ब्लड डोनेशन करने के लिए आते हैं तो उनके दिमाग में ये रहता है कि आ, समाज, जो आपने अभी एक्सप्लेन किया कि हम समाज के प्रति हम क्या कर रहे हैं ब्लड डोनेशन करके, तो लेकिन एक चीज़ उनके दिमाग में घर कर जाती है कि मैंने तो ब्लड डोनेट किया है वन यूनिट, तो अब मुझे कमज़ोरी रहेगी, तो उनके कुछ फ़ायदे बताइए, क्योंकि उन लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है कि आप जब ब्लड डोनेशन कर रहे हो वो ना केवल समाज के लिए उपयोगी है बल्कि आपकी खुद की बॉडी के लिए भी उतना बेनिफिशियल है।
बिल्कुल, ये बहुत कम लोग जानते हैं कि जब आप ब्लड डोनेट करते हैं तो आपकी बॉडी को इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो सबसे पहले तो जिन लोगों का बीपी बढ़ता है या कुछ एज के बाद में आजकल देखते हैं सभी लोगों का बीपी बढ़ रहा है, तो ब्लड डोनेशन से आपका जो है बीपी फॉल होता है और आपका बीपी रक्तचाप वाली बीमारी आपको नहीं होगी, हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम्स नहीं होंगी और इससे जो हार्ट अटैक के इंसिडेंसेस होते हैं वो भी आपके लिए कम हो जाते हैं। सेकेंड एडवांटेज ये है कि आपकी बॉडी खुद से नया ब्लड बहुत ही अच्छी और तीव्र गति से बनाने लगती है। तो एक तरीके से देखा जाए तो आपकी बॉडी का पूरा ब्लड ऑलमोस्ट प्योरीफाई हो जाता है, तो आपको नई एनर्जी महसूस होती है ब्लड देने के बाद में और आपकी बॉडी की खुद की इम्यूनिटी भी आपकी इम्प्रूव होती है। फिर आता है कि कुछ स्टडीज़ ये भी बताती हैं कि कुछ तरह के कैंसर्स जो होते हैं उनकी रिस्क कम हो जाती है यदि एक व्यक्ति रेगुलर पीरियड में ब्लड डोनेट करता रहता है। और जो लास्ट चीज़ है but of course not the least कि आपको जो मेंटल सेटिस्फैक्शन और जो मेंटल आपको हेल्थ हेल्प मिलती है, आपको आपकी मेंटल हेल्थ इम्प्रूव होती है इससे कि आप कुछ समाज के लिए, कुछ किसी गरीब के लिए समझ लो या किसी ज़रूरतमंद के लिए समझ लो, क्योंकि ब्लड जो है वो किसको ज़रूरत पड़ सकती है, या तो किसी गरीब व्यक्ति को, क्योंकि उसके आगे पीछे कोई नहीं होता है और जो रिश्तेदार उनके होते हैं उनका भी हीमोग्लोबिन कम होता है, या फिर थैलेसीमिया के वो बच्चे जिनको हर 20 से 21 दिन में ब्लड लगता है, और या कोई प्रसूता जिसका कि जन्म के दौरान, बच्चे के प्रसव के दौरान उसका बहुत अधिक खून निकल गया हो। इसके अलावा कैंसर पेशेंट्स हैं जिनको कि बहुत ज़्यादा खून की ज़रूरत होती है, और आपने सुना हो ये किडनी ट्रांसप्लांट और बड़े-बड़े ऑर्गन ट्रांसप्लांट्स होते हैं, तो बड़ी-बड़ी सर्जरीज में भी ब्लड की रिक्वायरमेंट होती है। और जो लोग सडन रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स या किसी भी वर्किंग प्लेस पे कहीं बड़े हादसे हो जाते हैं, बहुत अधिक अगर इंडिविजुअल का रक्त स्राव हो जाए, ब्लड लॉस हो जाए, तो उनको भी ये ब्लड काम आता है। तो इतने सारे कैटेगरी के लोग हैं जिनको कि आपका ब्लड यूज़ आ सकता है और ये उस ये वो ज़रूरत होती है जो कि ब्लड कहते हैं ना कहीं फैक्ट्रीज में नहीं बनता है, आदमी कहीं से खरीद के नहीं ला सकता है। तो उस समय जो आप ब्लड देते हैं और वो व्यक्ति के मन से जो आपके लिए आशीर्वाद निकलता है वो हमेशा आपको लाइफ में आपको आगे बढ़ाएगा, आपको उन्नति के पथ पे लेके जाएगा और आपको मेंटल सेटिस्फेक्शन देगा।
जी बिल्कुल, ये बहुत बहुत बड़ी बात करी है मैम आपने, और जो आपका इनिशिएटिव है समाज के प्रति, और अ, मैं मैं तो यही बोलना चाहूँगी that you are the real inspiration for all the ladies out there. अब last but not the least हम बात करेंगे कि जो लोग ब्लड डोनेशन कर रहे हैं उसके बाद उन्हें किस तरीके की डाइट जो है वो लेनी चाहिए ताकि वो अगले अपने आप को प्रिपेयर कर सके अगले ब्लड डोनेशन के लिए।
जी जी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक मेल जो है, एक पुरुष हर तीन महीने में ब्लड डोनेट कर सकते हैं और एक महिला जो है हर चार महीने में रिपीट ब्लड डोनेट कर सकती हैं। तो इसके लिए जो है आपको अपनी लाइफस्टाइल और अपनी डाइट पे बहुत अच्छे से ध्यान देना चाहिए। ऑलरेडी पिंकी जी हैं हमारे साथ में, डाइटिशियन है, तो मैं चाहूँगी कि आप ही इस पर अच्छे से फोकस डाल के बताएं।
बिल्कुल बिल्कुल। सो, uh, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी आप ब्लड डोनेशन करने आ रहे हैं तो जो आपका हैप्पी हार्मोन है वो एकदम एलिवेट हो जाता है। तो सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि एक तो वो आपका जो हार्मोन है वो आपके बॉडी पे एक पॉजिटिव इफेक्ट लेकर आएगा। सेकेंड is जो हैप्पी हार्मोन को आपने जो बढ़ा लिया है ना, तो डेफिनेटली आपका ब्लड तो आपका वैसे ही ज़्यादा बनना शुरू हो गया उसी टाइम से। अब अब बात करेंगे हम डाइट को लेकर के, तो दो चीज़ें मैं बहुत पॉइंट आउट करना चाहूँगी। सबसे पहली चीज़ कि आयरन इनहिबिटर्स को आप जो आयरन के एब्जॉर्प्शन को रोकते हैं वो चीज़ें आप प्लीज़ ना खाइए आफ्टर ब्लड डोनेशन। सो उसमें सबसे पहली चीज़ आती है आपकी चाय, coffee, and second is your calcium. Calcium एक ऐसी चीज़ है, हम लोग जाने अनजाने में, एक छोटा सा एग्जांपल दूंगी पालक पनीर का। सो, जब भी हम पालक पनीर बनाते हैं तो हम लोग खा लेते हैं पालक पनीर समझ के, लेकिन कुछ एक ही चीज़ होती है जो आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब होती है, दूसरी चीज़ नहीं होती है, क्योंकि कैल्शियम जो है वो आपके आयरन को एब्जॉर्प्शन को रोक देता है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है। एंड दूसरी चीज़ ये है कि vitamin C, vitamin C rich food आपको ज़रूर लेना है, क्योंकि आयरन की एब्जॉर्प्शन के लिए विटामिन सी बहुत अच्छा रोल प्ले करता है। जैसे आपका आंवला हो गया, ऑरेंजेस, अभी सीजनल ऑरेंजेस जो आ रहे हैं उनको आप इंक्लूड कीजिए। सो एडिशनल टिप में मैं आपको दो रेसिपीज़ बताने वाली हूँ। तो आप रोज़ सुबह उठ के एम्प्टी स्टमक आप जूसेस बना सकते हैं, कैरेट, बीटरूट एंड आंवला का। प्लस अगर आप स्मूदी अगर आपको पसंद है तो आप ले सकते हो, डेट्स ले सकते हो, और आपके जितने भी मिक्स सीड्स हैं वो ले सकते हो, आप उसे मिल्क में ले सकते हो। बट मिल्क में आपको थोड़ा सा पानी मिलाना है just to make it dilute, क्योंकि कैल्शियम एब्जॉर्प्शन नहीं होने देता है। एंड लास्ट टिप मैं आपको देना चाहूँगी, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में बहुत अच्छी मात्रा में आयरन पाया जाता है, लेकिन प्लीज़ उसे रॉ कंज्यूम करना छोड़ दीजिए, उसे ब्लांच कीजिए 80 टू 90 डिग्री सेल्सियस पे पानी गर्म करके उसको ब्लांच कीजिए, फिर उसे उसका जूस बनाकर पीजिए। Then you can uh, have uh, rich sources of iron from the GLVs. So this was all about uh, blood donation. And uh, ma'am आप प्लीज़ दो शब्द कीजिए, कहिए, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास कैंप uh, में जुड़े लोग हमसे ब्लड डोनेशन के लिए।
मैं आज आप सब Jodhpur की जनता से यही कहना चाहूँगी कि ये जो है एक ऐसा पब्लिक इनिशिएटिव है जो सबके लिए है, सबको फ़ायदा करने वाला है, क्योंकि ये तो हम सभी जानते हैं कि पता नहीं कब किसको रक्त की ज़रूरत पड़ जाए, शायद कल मुझे या आपको, तो हमें उस समय ये अनुभूति होगी कि इस रक्त की क्या वैल्यू है। तो आइए 7 जनवरी 2024 Shri Balaji Hospital अखलिया चौराहे, हम सब मिलकर इस उत्सव को मनाएं और लोगों के जीवन में खुशियां लेकर के आएं। धन्यवाद।
जी बिल्कुल। और लास्ट, सारी महिलाओं से आग्रह है कि अपना इनिशिएट, अपने खुद को आगे एक स्टेप मोटिवेट कीजिए, एक स्टेप आगे बढ़ाइए, क्योंकि आपको देख करके और दस महिलाएं जागरूक होंगी।
कीजिए ये बिल्कुल, धन्यवाद।
धन्यवाद।